नमस्कार दोस्तों आज के इस वीडियो में हम सबसे important question करने वाले हैं most important question जो हम पिछले जो वीडियो में हमने 47 वा लेक्ट था उसमें हमने test के बारे में पड़ा logarithm test उससे समंधित जो question आने वाला है सबसे important है बहुत बार ये एकलोगता question ऐसा है जो दो तिन बार exam में आया है तो इस question को आपको जरूर सोल करना है थोड़ा सा lengthy question है दोस्तों थोड़ा सा आपको दिखतें भी आ सकती है लेकिन मैं अकोसिस करूँगा कि आपकी सारी problem इस question की मैं दूर कर सकूँ तो चलिए सुरू करते हैं आज की इस वीडियो को अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लें सेर करते मिनें दोस्तों के साथ क्यों इस तरह है कि यूसीपुल वीडियो हम आपके लिए लाती रहते हैं सुरू करते हैं आपको वही काम करना है। क्यों क्यों में आप हर बार करते हैं आपको दो यह क Democrat reach क्योंच चैकरना है कि अवा सारी होगा या आप सारी होगा एक मिनिट दोस्तों है ठीक है तो यह क्यों सन मैं लिखता हूं लोगरिथम जो टेस्ट है उससे क्या क्यों सन मनता है सो देट अब देखिए आपको यहां पर स्टी इसका अर्थ क्या हुआ कि यह जो सिरीज है वो एक से बड़ी होगी क्नवर्जेंट प्रूफ करना है तो एक से तो बड़ी होगी और देखिए इतना आपको ध्यान में रखना चाहिए ऐसी छोटी-छोटी चीजें आपको पता ह होगी तो आप अराम से इन चीजों को कर पाएंगे आपको कहीं भी किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं रहेगी कि लोग थ्री और यह क्योशन इपोर्टेंट क्योशन है दोस्तों जिस्तर है जो हमने एक टेस्ट पड़ा था वह मैंने आपको इपोर्टेंट बताया तो ठाश था तो भी आपको बहुँ जादा उसकी प्रैक्टिस करनी है और बहुँ जादा वो इपोर्टेंट भी है तो देखेए आपके सामने क्योशन मैंने लिख दिया है अब इसका हम सोल्यूशन करेंगे तो सबसे पहले आपका का क्या है जो मैνे आपको बताया है आपको यू निकालना है और यू प्लस प्लस वन सब्सक्राइब तो यू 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 न यू आपको इस बार डायेक्ट ब्सलें दे ही रिखा है यू न बराबर तव लॉगं माण अपउन प्लस 1 के उन मातर प्लस वन करना है अन की जगे और नीचे भी अन प्लस वन और इसकी भी क्या है होल स्केर दूसरी चीज आपको करनी है रेशियो टेस्ट लगा रहे हैं एक बार आप रेशियो टेस्ट से करेंगे तो ratio test आपको पता ही है क्या करना है u1 upon u1 plus 1 करेंगे u1 upon u1 plus 1 आपको निकालना है चीजें देखिए दोस्तों सारी वही चीजें है बस आपको इन चीजों को relate करना है किस प्रकार आप चीजें निकालते हैं सबसे पहले आपको काम यही करना है u1 find कीजिए और u1 plus 1 find के लिए दो चीजें आपको सबसे पहले find करना है और यहाँ पर u1 upon u1 plus 1 आपको लगा देना है अब देखिए क्या होगा log n की square upon में देखिए n square और यह part into में उपर जाएगा n plus 1 की whole square upon log n plus 1 की whole square कोई दिक्कत नहीं दोस्तों n plus 1 की whole square upon में n square और into में आजाएगा log n upon में log n plus 1 की whole square ठीक है आपने इतना काम कर दिया है अब आपको केवल मातर यहाँ पर जो limit लगानी है जो limit की process होती है लेगिन उससे पहले आपको इस चीज़ का परसार करना पड़ेगा परसार क्या होगा वो चीज़े देखिए एक बार आप एक बार इस चीज़ का screenshot लीजिए फिर हम आगे चलते हैं क्योंकि जगें इसमें कम है दोस्तों चीज़े ले लिया होगा दोस्तों स्क्रीन सोट आगे बढ़ते हैं फिर अब देखिए आप ने इतना निकाल लिया यूँवन अपोन यूँवन और प्लस वन इक्वल यहाँ पर इसका बाग देंगे तो यहाँ पर वन प्लस वन अपोन अन की होल स्केर और इंटों में देखिए लोग अन है आपके पास और इसका जब आप परसार करेंगे लोग N plus 1 का तो एक तो लोग N और plus लोग 1 acost upon 1 के पावर और इसकी square कितनी है दोस्तों इसकी power कितनी है दो है ठीक है इतना कर लिया अब आपको direct इसमें लिविट लगाने से पहले भी आपको इस चीज माइब प्रसार करना होगा log का आपको प्रसार याद होना चाहिए log one plus one upon n का प्रसार होता है one upon n minus one upon two and square plus one upon three n की वीस्वरकार ये प्रसार आगे से आगे n की वेलियूज बढ़ती जाती हैं तो आपको ये तीजे भी ध्यान में रखनी है और देखिए इतना करने के बाद अब आप जैसे ही इसमें लिमिट लगाएंगे अब लिमिट लगा दीजिए अन से इंफिनिट्यू यू अन प्लस वन यहाँ पर क्या होगा वन प्लस वन अन की होल स्केर अब लोगन आप यहाँ से प्रसार आपने कर दिये हैं दोस्तों लोगन आप यहाँ से कोमन निकालेंगे दोनों में से यहाँ पर उपर वन बचेगा और नीचे वन प्लस और इस परकार वन अन माइनस वन टू अन स्केर इस परकार यह चीज़ें बच जाएंगे जैसे ही आप यहाँ पर अन से इंफिनिट्यू लगाएंगे तो इसका रेजल्ट आपको कितना मिलेगा लिमिट अन से इंफिनिट्यू यूँ अन अपों अन प्लस यूँँ अन प्लस 1 बराबर एक यानि रेशियो टेस्ट आपका फेल हो गया है रेशियो टेस्ट फेल हो गया तो अब आपको लोग वाले जो टेस्ट है उस पर जाना पड़ेगा तब तक आप इसका स्क्रिन हम आगे बढ़ते हैं लोग वारा टेस्ट अब हम लगाने वाले हैं क्या होता है लोग वाला आपको मैंने सारी चीज़ें बतार की है के के ओल मातर इसके आगे अब लोग लगाना है जो आपने यूँवण अपॉन यूँवन प्लूस मन की वेल्यू जो आपने निकाली है के बातर उसमें आप लोग लगा दीजिए और आपको जो रजल्ट है वो रजल्ट आपको मिल जाएंगे दोस्तों यहाँ पर देखे azya कि हमाने लोग लगा दीजिए कोई दिक कता नहीं इस 织सले ठीक है तो लोग लगाएंगे लोग जो इंफ्ञिटीयू की वैल्यू है यहाँपर देखे इंफंफटीयू होगी और यहाँ फिर वन अप laborulator value 0 हो जाएगी तो यह process आपके सामने है अब देखिए यह test fail हो गया अब आपको यह चीजें ध्यान में रखनी है अब हम लगाने वाले हैं logarithm test important test है logarithm test देखिए क्या है logarithm test आपको यहाँ पर लगाना है तो उसमें आप क्या करते हैं u1 upon u1 plus 1 है और उसके जगें आप log लेंगे log और यहाँ पर n लगाएंगे इतना ही काम करते हैं यही तो आपका test है तो सबसे पहले हम इस log को लगा कर solve करते हैं यहाँ पर देखिए दोस्तों अगर हम यहाँ पर log लगाएंगे तो log m.n की property लगेगी यानि log m plus n यहाँ से लगाएंगे तो log 1 plus 1 n की whole square और पलस यहाँ पर क्या आएगा 1 plus 1 यहाँ पर log लगाना है दोस्तों लोग यहाँ पर भी लगेगा ठीक है तो यहाँ पर क्या होगा 1 upon n log n और इसकार आगे करके यह चीज़ें बढ़ रही है 2 n square log n और इसकी power 2 ठीक है अब देखिए अब सिंपल हो गया चीज़े कुछ नहीं करने देखिए लोग m की power n है तो यह आगे आएगा 2 log 1 plus 1 upon n और देखिए इस वाले पार्ट को क्या मैं उपर ले जा सकता हूं उपर ले जाओंगा तो power क्या होगी माइनस की तो माइनस 2 और इसकी तरह ही यह आगे आएगा तो माइनस 2 log 1 plus 1 n log n माइनस 1 2 n square log n ठीक है यह power आगे आगी है अब देखिए इसका परसार करेंगे वही जो हमने आपको पहले ही formula बता चुका हूं लोग इसका परसार का क्या होता है दोस्तों 2 अब इसका परसार आपको पता ही होगा कि 1 upon n माइनस 1 upon 2 n square पलस इस परकार आगे यह बढ़ता जाएगा ठीक है यहाँ पर देखिए माइनस 2 अब एक log 1 log 1 क्या है 0 होगा log 1 की value 0 है यह तो part neglect हो गया अब यहाँ पर भी हमीं कहा देखिए log वाली property यहाँ पर भी ऐसी कैसी ज जागू होगी या नहीं होगी ть log 1 प्योल एक साथ यहाँ पर प्रतीक के लिग आएगा इसके लिए भी इसके लिए भी लोग जाएगा अब यह सारी property दोस्तों ऐसी लग रहे हैं यह सभी के लिए आगे माइनस फिल यहाँ पर 2 n square log n इस प्रकार ये properties आगे से आगे बढ़ती जाएंगे पर तेक इसके लिए भी इसके लिए भी अलग परसार होगा पर तेक के लिए क्योंकि आप पावरें बढ़ रही है तो इन पार्ट को हम देखिए n square की value बढ़ रही है तो और भी छोटे होते जाएंगे तो इस पार्ट को ही हम 0 मान सकते हैं क्योंकि देखिए जैसे जैसे अन की value बढ़ती जाएगी या एक पार्ट को इसको सोड़ सकते हैं आप बाकि जितने भी n square वाले आएंगे वो सारे 0 मान सकते हैं अब यहां पर इंफिनिटिव लगाएंगे तो लोग इंफिनिटिव की value क्या हो होगी लोग इंफिनिटिव की value यहां पर सारा यह पार्ट फिर से 0 हो गया क्योंकि यह अंदर 0 यह भी 0 अब बचा क्या आपके पास और यहां पर आपके पास यह इतना निकाल दिया यह किसके बराबर है लोग u1 upon u1 plus 1 के लिए लेकिन जो formula होता है उसमें n into में और होगा तो यहां पर 2 n 1 upon n minus 1 upon 2 n square आप करेंगे डोट डोट ठीक है अब देके n से n यह पार्ट cancel हो गया एक n यहां से cancel हो गया अब यहां पर आप limit लगाएंगे तो यह वाले पार तो आगे वाले 0 हो जाएंगे बचा क्या है आपके पास 2 बचा 2 यह बचा है और 2 greater than क्या है 1 होता है तो यह आपकी series क्या होगी convergent होगी ऐसे आपको क्योशन करने है थोड़ा सा दोस्तों जटिल प्रकार का क्योशन है calculation थोड़ी सी दिक्कते आ सकती है जैसे आपको भी लगा होगा कि थोड़ा भूत हम फस सकते हैं लेकिन आप जैसे जैसे practice करेंगे आपको यह सारी चीजे clear हो जाएंगे त आपको पसंद आ रही होगी अगर पसंद आ रही है तो अपने दोस्तों के साथ इन वीडियो सीरीज को ज़्यादा से ज़्यादा सेर करें मिलते हैं इस तरहें के और वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद चैहें